नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक की सबसे पहली खबर भूमि निम्नीकरण से संबंधित है। हाल ही में भूमि निम्नीकरण को कम करने के लिए वैश्विक पहल एवं प्रवाल भित्ति कार्यक्रम का आरंभ किया गया है। दरअसल ये पहलें जी ट्वेंटी देशों के पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में आरंभ की गई हैं। भू निम्नीकरण को कम करने के लिए वैश्विक पहल का उद्देश्य जी ट्वेंटी सदस्य राष्ट्रों में विश्व स्तर पर भू निम्नीकरण की रोकथाम करना है। इसके साथ ही मौजूद ढांचे के कार्यान्वयन को सुदृढ़ करना है। इसके साथ ही ये अन्य सतत विकास लक्ष्यों की उपलब्धि पर भी संभावित प्रभाव को ध्यान में रखेगा। भारत में लगभग उनतीस प्रतिशत भूमि का निम्नीकरण हो रहा है। भारत संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण की रोकथाम हेतु अभिसमय का हस्ताक्षरकर्ता देश है। भारत का लक्ष्य वर्ष 2030 तक भू निम्नीकरण तटस्थ स्थिति प्राप्त करना है, जिससे भूमि के क्षरण में हो रही वृद्धि को भूमि में सुधार से प्राप्त होने वाले लाभों द्वारा कम किया जा सके। वहीं global coral reef research and development accelerator platform का उद्देश्य प्रवाल भित्ति संरक्षण पुनर्स्थापन करना है और अनुकूलन के सभी स्तरों में अनुसंधान, नवाचार और क्षमता निर्माण के संवर्धन के लिए एक वैश्विक अनुसंधान व विकास कार्यक्रम सृजित करना है। प्रवाल भित्तियां सर्वाधिक जैव विविधतापूर्ण और उत्पादक पारिस्थितिकी तंत्रों में से एक हैं। प्रवाल भित्तियां तटरेखा के लिए प्राकृतिक अवरोध के रूप में कार्य करती हैं और आंधी, तूफान व चक्रवातों आदि से होने वाली क्षति एवं बाढ़ इत्यादि से भी तटों की रक्षा करती हैं। प्रवाल भित्ति सीओ टू का भी अवशोषण करती हैं। भारत में प्रवाल भित्तियां कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, अंडमान और निकोबार, लक्षद्वीप द्वीप समूह और महाराष्ट्र के मालवन में पाई जाती हैं। अगली खबर विद्युत क्षेत्र से संबंधित है। विद्युत मंत्रालय ने विद्युत उपभोक्ताओं के अधिकार नियम का प्रारूप जारी किया है। इसका उद्देश्य प्रमुख सेवाओं की पहचान करना है। इन सेवाओं के संबंध में न्यूनतम सेवा स्तर और मानकों को निर्धारित करना और उपभोक्ताओं के अधिकारों के रूप में उन्हें मान्यता प्रदान करना है। जहां विद्युत अधिनियम 2003 में एक उपभोक्ता चार्टर है, वहीं ये नवीनतम प्रारूप उपभोक्ताओं को सशक्त करता है और उनके लिए आपूर्ति संबंधी नए अधिकार भी प्रस्तुत करता है। आइए अब इसकी मुख्य विशेषताओं को भी जानते हैं। विलंबित बिलिंग और गलत मीटरिंग के मुद्दों को हल करने के लिए नए कनेक्शनों में प्रीपेड या स्मार्ट प्रीपेड मीटर्स होंगे। उपभोक्ताओं को उनके अधिकार के रूप में 24 इंटू सेवन विद्युत आपूर्ति प्रदान करना, हालांकि कृषक जैसे उपभोक्ताओं की कुछ श्रेणियों के लिए आपूर्ति के कम घंटे निर्दिष्ट किए जा सकते हैं। इन नियमों के तहत एक उपभोक्ता विद्युत आपूर्ति न होने पर या विद्युत आपूर्ति बाधित होने जैसे मुद्दों को हल करने में अधिक समय लेने पर विद्युत वितरण कंपनियों द्वारा क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का दावा कर सकता है। हजार रुपए या अधिक के बिल का ऑनलाइन माध्यम से भुगतान करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा और उपभोक्ताओं को डिजिटल रूप से भुगतान करने पर उन्हें भुगतान में कुछ छूट भी प्रदान की जाएगी। इसके साथ ही विद्युत पेशेवर का प्रावधान किया गया है। दरअसल इन नियमों के तहत पेशेवर एक प्रक्रिया है जिसमें एक विद्युत उपभोक्ता भी एक आपूर्तिकर्ता बन जाता है। प्रारूप के अनुसार कोई भी नवीकरणीय ऊर्जा प्रणाली से उत्पन्न विद्युत ऊर्जा को स्व उपभोग के बाद शेष विद्युत की आपूर्ति ग्रिड को कर सकता है।
इस प्रकार आपूर्ति और बेची जाने वाली विद्युत का डिस्कॉम द्वारा की गई आपूर्ति में समायोजन किया जाएगा। अगली खबर आयात प्रतिस्थापन से संबंधित है। आयात प्रतिस्थापन की व्यापक संभावना व्यक्त की गई है। चयनित क्षेत्रों में आत्मनिर्भरता से एक सौ छियासी बिलियन अमेरिकी डॉलर का आयात प्रतिस्थापन संभव हो सकता है। ये अध्ययन भारतीय निर्यात आयात बैंक यानी एग्जिम बैंक द्वारा किया गया है। इस अध्ययन में आयात प्रतिस्थापन और घरेलू उत्पादन को बढ़ाने के लिए कुछ चयनित क्षेत्रों की पहचान की गई है। आइए अब जानते हैं इस अध्ययन के मुख्य निष्कर्ष। इसके तहत इलेक्ट्रॉनिक्स, रक्षा उपकरण, मशीनरी, रसायन और संबद्ध क्षेत्रों, औषध क्षेत्र, कुछ कृषि उत्पादों, दुर्लभ मृदा तत्वों आदि जैसे क्षेत्रों में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना शामिल है। मजबूत और बढ़ती निजी उपभोग मांग के बावजूद देश के सकल मूल्यवर्धन में विनिर्माण क्षेत्र का हिस्सा 2019-20 में घटकर 15.1 प्रतिशत रह गया है, जबकि वर्ष 2010-11 में ये 18.4 प्रतिशत था। इससे आयात पर निर्भरता बढ़ी है। इस स्थिति को देखते हुए विनिर्माण क्षेत्र को पुनर्जीवित करने की रणनीतियों में कई उपाय सुझाए गए हैं, जैसे अनुसंधान एवं विकास व कौशल विकास को प्रोत्साहित करना, औद्योगिक समूहों को सशक्त बनाना, प्रतिकूल शुल्क संरचना को युक्तियुक्त बनाना, कुशल सीमा शुल्क और बंदरगाह प्रक्रियाओं को विकसित करना, विश्वसनीय मानक और प्रमाणन प्रणाली निर्मित करना आदि। दरअसल भारत में नीतिगत सुधारों और औद्योगिक आधारों के विकास में राज्यवार विभेद होने की वजह से देश भर के औद्योगिक परिवेश में उल्लेखनीय अंतर दिखता है। अगली खबर न्यायपालिका से संबंधित है। उच्चतम न्यायालय ने विधि निर्माताओं के खिलाफ लंबित आपराधिक मामलों के लिए एमिकस क्यूरी के सुझावों पर आदेशों को संरक्षित रखा है। सुप्रीम कोर्ट ने देश भर में विधि निर्माताओं के खिलाफ लंबित आपराधिक मुकदमों के शीघ्र निपटान के लिए एमिकस क्यूरी विजय हंसारिया की रिपोर्ट पर अपने आदेश को बनाए रखा है। सुनवाई के दौरान केंद्र ने भी सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों के समय पर निपटान का आह्वान किया था। आइए अब जानते हैं मुख्य मुद्दों पर एमिकस क्यूरी के सुझाव। देश भर के सांसदों और विधायकों के लिए विशेष न्यायालयों की स्थापना के संबंध में कोई एकरूपता विद्यमान नहीं है। एमिकस क्यूरी ने कहा कि इस संबंध में कोई स्पष्टता नहीं है कि न्यायालय भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 या फिर धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 के तहत अपराधों की सुनवाई कर रहा है। केंद्रीय एजेंसियों और पुलिस द्वारा वारंट पर अमल नहीं किया गया है या समन जारी नहीं किए गए हैं, जिसके कारण सुनवाई अवरुद्ध हुई है। एमिकस क्यूरी ने ये सुझाव दिया है कि अनन्य रूप से सांसदों और विधायकों के खिलाफ आपराधिक मामलों की सुनवाई के लिए प्रत्येक जिले में एक विशेष न्यायालय होना चाहिए। वर्तमान में ऐसे 12 न्यायालय अस्तित्व में हैं। इन न्यायालयों में नियुक्त किए जाने वाले न्यायाधीशों का न्यूनतम कार्यकाल दो वर्ष का होना चाहिए। सुनवाई के दौरान अभियुक्तों और गवाहों की प्रस्तुति सुनिश्चित करने के लिए एक नोडल अभियोजन अधिकारी, जो कि अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक के पद से नीचे का अधिकारी नहीं होना चाहिए, उसे प्रत्येक जिले में नियुक्त किया जाना चाहिए। आपको बता दें कि देश भर में न्यायालयों में सांसदों और विधायकों के खिलाफ चार चार सौ बयालीस मामले लंबित हैं, जिनमें से दो हज़ार पाँच सौ छप्पन मामले वर्तमान जनप्रतिनिधियों के खिलाफ हैं। उच्चतम न्यायालय का ये आदेश राजनीति के अपराधीकरण के खिलाफ है। वर्ष 2002 में एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स बनाम यूनियन ऑफ इंडिया वाद में उच्चतम न्यायालय ने चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के आपराधिक ब्यौरे, शैक्षिक योग्यता और व्यक्तिगत संपत्ति से संबंधित जानकारी के प्रकटीकरण को अनिवार्य किया था। वर्ष 2013 में लिली थॉमस और लोक प्रहरी द्वारा दायर जनहित याचिका में उच्चतम न्यायालय ने ये निर्णय दिया था कि यदि एक मौजूदा सांसद या विधायक को किसी मामले में दोषी ठहराया जाता है, जिसके लिए दो वर्ष से अधिक के कारावास का दंड निर्धारित है, तो संसद या विधानमंडल में उसकी सदस्यता तुरंत समाप्त हो जाएगी और उसकी सीट रिक्त घोषित की जाएगी। वर्ष 2014 में पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन बनाम भारत संघ वाद में उच्चतम न्यायालय ने आदेश दिया था कि किसी भी सांसद या विधायक के विरुद्ध लंबित आपराधिक मुकदमे को आरोप तय करने की तिथि से एक वर्ष के भीतर निपटाया जाना चाहिए। वहीं वर्ष 2017 में उच्चतम न्यायालय ने ये निर्देश दिया था कि सरकार को विशेष रूप से भ्रष्टाचार और आपराधिकता के आरोपी विधि निर्माताओं की समयबद्ध सुनवाई का संचालन करने के लिए विशेष न्यायालयों का गठन करना चाहिए। अगली खबर सौर मंडल से संबंधित है। सूर्य में एक नया सौर चक्र आरंभ हुआ है। नासा और national oceanic and atmospheric administration ने नए सौर चक्र के बारे में अपनी भविष्यवाणियों की घोषणा की है, जिसे सौर चक्र 25 यानी सोलर साइकिल 25 नाम दिया गया है। ये दिसंबर 2019 में प्रारंभ हुआ था। सूर्य विद्युत आवेशित गर्म गैस के एक विशाल पिंड की भांति है। इस आवेशित गैस की गति से एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र एक चक्र से गुजरता है, जिसे सौर चक्र कहते हैं। प्रत्येक 11 वर्ष के बाद सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र पूर्णतः पलट जाता है। इसका अर्थ है कि सूर्य के उत्तर और दक्षिणी ध्रुवों का परस्पर स्थान परिवर्तित हो जाता है। वैज्ञानिक सौर कलंकों का उपयोग करके एक सौर चक्र को ट्रैक करते हैं। सौर कलंक सूर्य पर ऐसे क्षेत्र हैं जो सूर्य की सतह पर काले धब्बे की तरह दिखते हैं, क्योंकि ये आसपास के हिस्सों की तुलना में अपेक्षाकृत कम गर्म होते हैं। सौर चक्र की शुरुआत तब होती है जब एक सौर न्यूनतम स्थिति होती है, यानी सूर्य में सबसे कम सौर कलंक होते हैं। समय के साथ साथ सौर गतिविधियों और सौर कलंकों की संख्या बढ़ती जाती है। एक सौर चक्र के दौरान सूर्य पर विशाल विस्फोटों वाली गतिविधियों जैसे कि सौर ज्वाला और कोरोना मास इजेक्शन में वृद्धि हो जाती है। कोरोना मास इजेक्शन का मतलब है कोरोना की सतह से प्लाज्मा और सौर चुंबकीय क्षेत्र का निर्गमन होना। इन सौर विस्फोटों का रेडियो संचार, global positioning system, connectivity, power grids और सैटेलाइट्स पर व्यापक प्रभाव उत्पन्न हो सकता है। आइए अब कुछ महत्वपूर्ण खबरों को संक्षेप में जानते हैं। भारत संयुक्त राज्य अमेरिका रक्षा प्रौद्योगिकी और व्यापार पहल डीटीटीआई समूह की बैठक आयोजित हुई।
डीटीटीआई एक नम्य तंत्र है जो ये सुनिश्चित करता है कि दोनों राष्ट्रों के वरिष्ठ नेता बढ़ती रक्षा साझेदारी से संबद्ध अवसरों और चुनौतियों पर ध्यान केंद्रित करते रहें। आइए अब आपको डीटीटीआई के लक्ष्यों के बारे में बताते हैं। इसके तहत द्विपक्षीय रक्षा व्यापार संबंधों पर नेतृत्व का निरंतर ध्यान बना रहे, भारत के रक्षा औद्योगिक आधार को मजबूत बनाना, तकनीकी सहयोग के नए क्षेत्रों का अन्वेषण करना, अमेरिकी भारत व्यापार संबंधों का विस्तार करना आदि शामिल है। डीटीटीआई के तहत चार संयुक्त कार्य समूह स्थापित किए गए हैं, जो जल, थल, वायु और विमान वाहक पोत से संबंधित प्रौद्योगिकी पर आधारित हैं, ताकि उनके डोमेन के भीतर पारस्परिक रूप से सहमति वाली परियोजनाओं को बढ़ावा दिया जा सके। जिबूती आचार संहिता या जेद्दा संशोधन। भारत भी जापान, नॉर्वे, ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका की तरह डीसीओसी के पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हो गया है। डीसीओसी यानी जिबूती कोड ऑफ कंडक्ट या जेद्दा अमेंडमेंट, ये समुद्री मामलों पर एक समूह है जिसमें लाल सागर, अदन की खाड़ी, अफ्रीका के पूर्वी तट से संलग्न देश और हिंद महासागर क्षेत्र के द्वीपीय राष्ट्रों सहित 18 सदस्य देश शामिल हैं। इसका उद्देश्य पश्चिमी हिंद महासागर क्षेत्र, अदन की खाड़ी और लाल सागर में जहाजों के साथ होने वाली जलदस्युता और लाल सागर में जहाजों के साथ होने वाली पायरेसी और सशस्त्र डकैती का दमन करना है। कलादान मल्टी मॉडल परियोजना ये उत्तर पूर्वी राज्यों और आसियान क्षेत्र को जोड़ने वाली भारत की लुक ईस्ट पॉलिसी का एक भाग है। कलादान परियोजना कोलकाता को म्यांमार में रखाइन राज्य के सितवे बंदरगाह से जोड़ती है। म्यांमार में ये कलादान नदी के नौगमन मार्ग के माध्यम से सितवे बंदरगाह को चिन राज्य के पलेटवा से जोड़ेगी और उसके बाद पलेटवा से सड़क मार्ग द्वारा मिजोरम को जोड़ा जाएगा। लेकिन म्यांमार सरकार से संघर्षरत विद्रोही समूह अराकान आर्मी इस परियोजना को अवरुद्ध करने का प्रयास कर रहा है, क्योंकि इसमें रखाइन राज्य से होकर गुजरने वाला मार्ग शामिल है। संसद ने आयुर्वेद शिक्षण और अनुसंधान संस्थान विधेयक 2020 पारित किया। ये विधेयक गुजरात के जामनगर में आयुर्वेद शिक्षण और अनुसंधान संस्थान आईटीआरए की स्थापना करेगा। आपको बता दें कि गुजरात आयुर्वेद विश्वविद्यालय परिसर जामनगर में मौजूदा आयुर्वेद संस्थानों को मिलाकर आईटीआरए स्थापित करने की मांग की जा रही है। आईटीआरए को राष्ट्रीय महत्व के संस्थान का दर्जा भी प्रदान किया जाएगा। आईटीआरए आयुर्वेद शिक्षण और अनुसंधान संस्थान आयुष क्षेत्र में राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के दर्जे वाला पहला संस्थान होगा और इससे संस्थान को पाठ्यक्रम सामग्री एवं शिक्षा शास्त्र के मामले में स्वतंत्र और नवाचारी होने में भी सहायता प्राप्त होगी। मुद्रा योजना के तहत सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक के एनपीए बढ़कर पाँच प्रतिशत हो गए हैं। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना वर्ष 2015 में लघु उद्यमों को 10 लाख रुपए तक के आरक्षित ऋण देने के लिए आरंभ की गई थी। इसकी स्थापना के बाद से इस योजना के तहत बारह दशमलव नौ ट्रिलियन रुपए की राशि वाले दो सौ तिरपन मिलियन से अधिक ऋण प्रदान किए जा चुके हैं। बढ़ते एनपीए पर सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत प्रदत्त ऋणों के लिए परिसंपत्ति की गुणवत्ता की नियमित निगरानी करने, मुद्रा एनपीएज खातों का सूक्ष्मता से विश्लेषण करने, अंडरराइटिंग मानकों में सुधार करने और प्रधानमंत्री मुद्रा योजना ऋणकर्ताओं के साथ नियमित और गहन संपर्क बनाए रखने के लिए कहा है। हिमायत ये जम्मू और कश्मीर के बेरोजगार युवाओं के लिए प्लेसमेंट से संबद्ध कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम है। इसके तहत युवाओं को विशेष कौशलों के लिए तीन से बारह महीने की अवधि के लिए निःशुल्क कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रशिक्षण के अंत में युवाओं को नौकरी का आश्वासन दिया जाता है और प्लेसमेंट के एक वर्ष के बाद उनकी ट्रैकिंग होती है। इस कार्यक्रम के लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय नोडल मंत्रालय है और इसे जम्मू और कश्मीर हिमायत मिशन मैनेजमेंट यूनिट और जम्मू और कश्मीर ग्रामीण आजीविका मिशन के साथ मिलकर क्रियान्वित किया जा रहा है। क्रमिक हस्तक्षेप, सीरियल इंटरवेंशन। ये प्राथमिक रोगी में लक्षणों की शुरुआत और प्राथमिक रोगी द्वारा संक्रमित द्वितीयक रोगी में लक्षणों की शुरुआत के बीच की अवधि है, यानी व्यक्ति ए और व्यक्ति बी में कोविड 19 लक्षणों की शुरुआत के बीच का अंतराल है, जहां व्यक्ति बी व्यक्ति ए द्वारा संक्रमित है। ये बढ़ती जनसंख्या प्रतिरक्षा और भविष्य की घटनाओं का संकेत देने के अलावा संक्रमण नियंत्रण हस्तक्षेप की प्रभावशीलता को मापने में सहायता भी करता है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।